हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आज आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ ट्वेंटी फिफ्थ से लेके ट्वेंटी नाइन, यानी कि पूरे नेक्स्ट वीक हम लोग स्विंग ट्रेड के जो स्टॉक्स है, दो स्टॉक्स लेकर आए हैं दोस्तों, उनको हम लोग मॉनिटर करेंगे। जब भी वो कॉल्स हमारे एक्टिवेट होंगे तभी हम उनमें एंट्री लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, बने रहिए मेरे साथ। चार्ट पे चलते हैं दोस्तों, यहाँ पर एनबीसीसी का वीकली चार्ट ओपन है। जी हाँ दोस्तों, कई बार हमको वीकली बेसिस पे भी एनालिसिस करना होता है, तो फ्रेंड जितना लॉन्ग टर्म होता है, जब इसका ब्रेकआउट देगा तो एक अच्छा बड़ा मूवमेंट हमको लॉन्ग टर्म के लिए इसको हम लोग होल्ड करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ग्यारह हज़ार करोड़ के आसपास का कुछ ग्यारह सॉरी ग्यारह करोड़ के आसपास का वॉल्यूम जनरेट हो रहा है दोस्तों ऑन एवरेज कुछ वीक से यहाँ पे। तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ फिलहाल। तो फ्रेंड यहाँ पर हम लोग एक बार डेली पे भी चलते हैं, ठीक है, क्या हो रहा है डेली कैंडल पे। वीकली तो चलो ठीक है हमने देख लिया, अगर हम डेली पे भी चलते हैं दोस्तों आपको देख सकते हो यहाँ पर इसने अपने फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर का हाई एक बार तोड़ने की कोशिश किया लेकिन नहीं हो पाया। अब दोबारा दोस्तों फिर से यहाँ पर स्टेटमेंट आएगा उसमें, और अब एक दो तीन लाइन दोस्तों मैंने सिंपली ड्रॉ किया हुआ है, लेकिन हमको एक्शन लेना इस वाले लाइन पे दोस्तों। यहाँ पर मैंने अलर्ट भी लगा रखा है, लॉन्ग टर्म वन आवर पे है दोस्तों, ये वन आवर पे हम लोग इसकी एनालिसिस कर रहे हैं यहाँ पर, क्योंकि शॉर्ट टर्म का है, Intraday का नहीं है। अब देख सकते हो दोस्तों इस फर्स्ट ब्लू लाइन को तोड़ेगा तो यहाँ पर क्या अलर्ट आएगा दोस्तों आपको, Intraday पे आप लोग बिल्कुल ले सकते हो। ये रेड लाइन है, इसका मैंने कुछ नहीं लगा, इसको मैं कहूँ तो डिलीट ही कर देता हूँ, कन्फ्यूजन क्रिएट करेगा। ये ब्लू लाइन है दोस्तों एक और, यहाँ पर अगर तोड़ता है तो लॉन्ग टर्म के लिए हम लोग अच्छा खासा दोस्तों यहाँ पे एक मूवमेंट देखने को मिलेगा, एक दो महीने तक आराम से इसमें होल्ड करके रख सकते हैं। तो चलिए फिर नेक्स्ट जो था वो है आईओसी। आईओसी में दोस्तों मैं कुछ नहीं, सिंपल सा वन वीक की एनालिसिस लेकर आया हूँ आपने, ये शॉर्ट टर्म के लिए, यानी कि अगर एक्टिवेट होगा दो से तीन दिन इसको हम लोग होल्ड करेंगे। और टारगेट दोस्तों मैं बता देता हूँ आपको अभी से टारगेट किस तरह निकालूंगा। यहाँ पर जो इसकी रेंज बाउंड है, कितना परसेंट रेंज बाउंड है वही हमारा टारगेट होगा। तो दो परसेंट के आसपास रेंज बाउंड है दोस्तों। अगर एक्टिवेट होता है यहाँ कहीं कल परसों तो आपको यहाँ पे इस तरह अलर्ट आ जाएगा दोस्तों। टेलीग्राम आप लोग को ज्वाइन करना हो तो आप लोग नॉमिनल चार्ज देके लाइफ टाइम के लिए इस तरह के अलर्ट पा सकते हो। जब भी ये इसको ब्रेक करेगा आपको ऑटोमेटिक टेलीग्राम पे अलर्ट आ जाएगा। डिस्क्रिप्शन पे डिटेल मैंने दे के रखी है दोस्तों। ये थे दो स्टॉक। अभी तीसरे स्टॉक में दोस्तों यहाँ पर मैं एक अलग स्ट्रेटजी लेकर आया हूँ दोस्तों, जिस पे मैं खुद भी काम कर रहा हूँ, खुद भी इस पे इन्वेस्ट करता हूँ। आप देख सकते हैं कि भाई मैंने यहाँ पर कुछ पच्चीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करके रखा है इस पे। इसमें स्ट्रेटजी क्या है दोस्तों, बहुत अच्छी स्ट्रेटजी, बहुत अच्छी काम कर रही है, तो आपको थोड़ा आइडिया दे देता हूँ मैं। ये दोस्तों डेली चार्ट है, तो ये आईपीओ बेस्ड स्ट्रेटजी दोस्तों। यहाँ पर आईपीओ खुला रिसेंटली जुलाई में, ठीक है, अभी चल रहा है सितंबर, तो जुलाई में आईपीओ खुला, खुलते से ही उसने नीचे की तरफ, क्योंकि दोस्तों जनरली क्या होता है यहाँ कहीं उसकी फेस वैल्यू होती है, ऊपर खुलता है 25 से 30 परसेंट। तो लोगों को लगता है कि भाई ऑलरेडी मैंने जो पंद्रह हज़ार रुपये के लॉट लिया था, एक लॉट मैंने 10-15 दिन या वन वीक जो भी वेटिंग पीरियड था उतना वेट किया तो मुझे थर्टी परसेंट मिल गया। तो दोस्तों जिनका आईपीओ नंबर लग जाता है वो लोग क्या करते हैं, जनरली एक ह्यूमन साइकोलॉजी होती है यार, ऑलरेडी थर्टी परसेंट निकल गया, देखो गिर रहा है गिर रहा है, मैं भी निकल लेता हूँ। तो इस तरह दोस्तों उसमें एक प्रेशर बन जाता है और वो स्टॉक एक गिर पूरा अपने बॉटम पे आ जाता है, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है दोस्तों, फिर से वो, क्योंकि उसमें तो इतना पोटेंशियल था, 444 में ओपन हुआ तो दोबारा 444 वो पकड़ लेगा, क्योंकि उसमें खुद में अपनी पोटेंशियल था। गिरा क्यों? क्योंकि लोगों ने प्रॉफिट बुक की, ये करेक्शन आया, लेकिन उसकी जो खुद की औकात थी उस स्टॉक की वो थी दोस्तों फोर्टी ट्रिपल फोर के आसपास। दोस्तों फिर लगा इसको कितना दिन, एक महीना लगा, उसने यहाँ पर जैसे इसको ब्रेक किया दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर एक ज़बरदस्त एक मोमेंट देखने को मिला। वही मोमेंट दोस्तों मैंने कैप्चर किया यहाँ पर, और मैंने पच्चीस हज़ार रुपये कुछ लगा इन्वेस्ट। दोस्तों इसी तरह मैं आप लोगों के सामने पूरा आईपीओ का एनालिसिस लेकर आया दोस्तों, पूरा आईपीओ की लिस्ट है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर अगर मैं क्लिक करता हूँ, ये पूरा जो 2000 में आईपीओज आए मैं सारी आपके सामने यहाँ पर एनालिसिस लेकर आया हूँ। तो कहाँ गए आईपीओज के दोस्तों सारे, मैं आप लोगों को अपकमिंग वीडियो में अभी एक वीडियो अपलोड करूँगा संडे को टुमारो, तो आप लोग सब्सक्राइब करके रखिए। और ये काफ़ी अच्छी स्ट्रेटजी दोस्तों आईपीओ में, तो मैं सारे एक एक स्टॉक की एनालिसिस करके आपको बताऊंगा किसमें अभी तक ब्रेकआउट नहीं हुआ। जैसे एग्जांपल यहाँ पे बता ही देता हूँ दोस्तों, ये अभी कल ही आया है, ठीक है, सेम स्टोरी हुई है दोस्तों, ठीक है। आ, आया ऊपर खुला होगा अच्छा खासा, उसकी फेस वैल्यू इधर कहीं होगी सोलह सत्रह परसेंट खुला, लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग किया। अब दोस्तों नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन डे में, ये वीकली मैंने खोल रखा है, सॉरी डेली कर लेता हूँ, ओके हाँ दो दिन हो गए हैं दोस्तों इसको, ठीक है। अब यहाँ पर जब भी इसका ब्रेकआउट करेगा तो बिल्कुल उम्मीद है, क्यों 291 तो इसकी औकात थी कि भाई ये आ जाएगा, तो 291 तो अगेन मैग्नेटिक की तरह यहाँ पे प्राइस चिपकेगा। इसको ब्रेकआउट किया तो हम लोगों को अटैक करना है। तो क्या स्ट्रेटजी होने वाली दोस्तों, किस तरह हम लोगों को यहाँ पे अलर्ट लग जाएंगे, सारी सारी चीज़ें बताऊंगा मैं आप लोगों को। लॉन्ग टर्म करेंगे दोस्तों इसमें हमें इन्वेस्ट, तो सारी चीज़ दोस्तों मैं डिटेल वीडियो बनाऊंगा मैं आप लोगों को, तो आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकॉन जरूर ऑन कीजिए ताकि आप लोगों को उस पर शायद मेरे 20 अलर्ट देता है दोस्तों, 20 अलर्ट ऑलरेडी लग चुके हैं, मैं क्लीन करूंगा आप लोगों को अगले वीडियो में। तो इतना ही था दोस्तों, अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, नहीं तो सब्सक्राइब करके रखिए। थैंक्स दोस्तों, thanks for watching, bye bye.